नमस्कार दोस्तों, मैं santosh patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Word का bookmark ऑप्शन सीखने वाले हैं। यह ऑप्शन एक लार्ज डॉक्यूमेंट में बहुत हेल्पफुल होता है। Bookmark एक ऐसा ऑप्शन है जो आपको किसी एक लोकेशन का एड्रेस स्टोर करने में हेल्प करता है। यदि आप कोई एक लार्ज फाइल क्रिएट करते हो, एक बड़ी फाइल क्रिएट करते हो जिसको आप एक बार में कंप्लीट रीड नहीं कर सकते हो या आप एक बार में कंप्लीट उसको चेक नहीं कर सकते हो, तो ऐसी कंडीशन में हमें अपनी फाइल को कुछ पार्ट्स में या कुछ दिनों में रीड करना पड़ता है, चेक करना पड़ता है। तो हमने आज फाइल को कहां तक चेक कर लिया है या कहां तक रीड कर लिया है, वहां पर हम एक bookmark को ऐड कर सकते हैं। Bookmark हम ऑफलाइन भी यूज करते हैं। जैसे हम कोई बुक खरीदते हैं तो हम एक दिन में उस बुक को पूरा नहीं पढ़ सकते हैं, एक दिन में हम पूरी बुक को चेक नहीं कर सकते हैं। तो जहां तक आज हमने बुक को पढ़ लिया है वहां पर हम कोई एक स्टिकी लगा देते हैं या कोई स्लिप ऐड कर देते हैं या उस पेज को फोल्ड कर देते हैं, ताकि हम जब नेक्स्ट टाइम बुक को पढ़ें तो हमें उसके आगे से ही पढ़ना पड़े, हमें यह सर्च ना करना पड़े कि हमने लास्ट टाइम बुक को कहां तक पढ़ लिया था। तो MS Word भी हमें bookmark की सर्विस प्रोवाइड करता है। यदि आप कोई एक लार्ज फाइल क्रिएट करते हो, बड़ी फाइल क्रिएट करते हो जिसमें बहुत सारा टेक्स्ट होता है, मैटर बहुत अधिक होता है, तो आप अपनी फाइल में अलग-अलग लोकेशन पर bookmark ऐड कर सकते हो। Bookmark आपको यह सर्विस प्रोवाइड करता है कि यदि आप फ्यूचर में अपनी फाइल को कभी ओपन करते हैं और आपको यह पता करना है कि लास्ट टाइम हमने फाइल को कहां तक रीड कर लिया था, तो आप bookmark का यूज करके डायरेक्ट उसी टेक्स्ट पर पहुंच सकते हैं जहां तक आपने टेक्स्ट को रीड कर लिया था। तो देखते हैं bookmark का इंट्रोडक्शन क्या है और bookmark की क्या शॉर्टकट की होती है, bookmark को हम अपनी फाइल में कैसे यूज कर सकते हैं। Bookmark एक प्लेस होल्डर होता है। Bookmark एक प्लेस होल्डर होता है, मतलब यह किसी प्लेस का एड्रेस होल्ड करके रखता है। आपकी फाइल में बहुत सारे पेजेस हो सकते हैं, बहुत सारा टेक्स्ट हो सकता है, तो यदि आप किसी पेज का, किसी टेक्स्ट का एड्रेस स्टोर करना चाहते हो तो आप bookmark का यूज कर सकते हो, जो डॉक्यूमेंट की किसी लोकेशन का एड्रेस स्टोर करता है। Bookmarks के द्वारा डॉक्यूमेंट के अलग-अलग पार्ट पर डायरेक्ट मूव किया जा सकता है। यदि आपने अपनी फाइल में, अपने डॉक्यूमेंट में bookmark ऐड करे हैं तो आप bookmark पर क्लिक करके डायरेक्ट किसी भी एक लोकेशन पर ट्रांसफर हो सकते हैं, मूव हो सकते हैं। Bookmark का उपयोग लार्ज डॉक्यूमेंट में अधिक किया जाता है। जब कोई एक बड़ी फाइल बनाई जाती है जिसमें पेजेस की संख्या बहुत ज्यादा होती है, टेक्स्ट की मात्रा बहुत अधिक होती है, उसमें bookmark का यूज अधिक किया जाता है। bookmark का यूज आप इंटरनेट पे भी कर सकते हैं। यदि आप किसी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो उस वेबसाइट में मल्टीपल वेब पेज होते हैं। यदि आपको किसी वेबसाइट का कोई वेब पेज बार बार यूज करना होता है तो वेब ब्राउजर भी आपको bookmark क्रिएट करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। आप जिस वेब पेज का bookmark अपने वेब ब्राउजर में क्रिएट कर लेते हो, यदि आप फ्यूचर में उसी पेज को ओपन करना चाहते हो तो आपको उस वेबसाइट को सर्च करने की आवश्यकता नहीं होती है। आप डायरेक्ट bookmark में जाकर उस पेज की लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट उस पेज को ओपन कर सकते हो। तो bookmark का यूज इंटरनेट पर भी किया जाता है। उसी प्रकार से bookmark हम MS word में भी यूज कर सकते हैं। तो अभी हमने bookmark का इंट्रोडक्शन समझा। bookmark क्या होता है? bookmark एक प्लेस होल्डर होता है जो कि डॉक्यूमेंट की किसी लोकेशन का, किसी एड्रेस को स्टोर करता है। आप bookmark के द्वारा डायरेक्ट एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर जा सकते हैं और bookmark का यूज लार्ज डॉक्यूमेंट में अधिक किया जाता है। जो bookmark ऑप्शन है वह आपको MS word के इंसर्ट टैब में प्राप्त होता है। जो bookmark ऑप्शन है उसको आप MS word के इंसर्ट टैब से एक्सेस कर सकते हो। bookmark की एक शॉर्टकट की भी होती है। यदि आप bookmark को शॉर्टकट की से एक्सेस करना चाहते हो तो उसकी शॉर्टकट की होती है शिफ्ट कंट्रोल F5। आप अपने कीबोर्ड से शिफ्ट कंट्रोल और F5 की को प्रेस करेंगे तो bookmark का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाता है। bookmark को यूज करने के स्टेप्स क्या हैं, प्रोसेस क्या है? सबसे पहले आपको कोई टेक्स्ट, कोई इमेज या किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है जिस पर आप bookmark लगाना चाहते हैं। कोई टेक्स्ट हो सकता है, कोई इमेज हो सकती है, कोई एक ऑब्जेक्ट हो सकता है, टेबल या शेप, जिस पर आप bookmark लगाना चाहते हैं। देन आपको इंसर्ट टैब में जाना है। इंसर्ट टैब में आपको bookmark नाम का एक ऑप्शन प्राप्त होगा, जहां से आप अपने किसी ऑब्जेक्ट पर bookmark को ऐड कर सकते हो। तो अभी हमने bookmark का इंट्रोडक्शन समझा, bookmark की शॉर्टकट की को देखा, bookmark के टैब को देखा। अब चलते हैं MS word के डायलॉग बॉक्स में और bookmark को प्रैक्टिकली यूज करके देखते हैं। तो यहाँ पर हम MS word सॉफ्टवेयर में आ गए हैं, जहां पर हमने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के लिए एक फाइल को क्रिएट किया है। इस फाइल में हमने कुछ सैंपल टेक्स्ट को टाइप किया है। आप देख सकते हैं स्टेटस बार में हमारी फाइल में टोटल नंबर ऑफ पेजेस 10 है और अभी हमारा कर्सर पेज 1 पर है। इस फाइल में टोटल नंबर ऑफ पेजेस 10 है। हमने अपनी फाइल को फर्स्ट पेज से पढ़ना स्टार्ट किया। आज हमने इस फाइल का एक कंप्लीट पेज रीड कर लिया, सेकंड पेज रीड कर लिया। इसके बाद हम थर्ड पेज के फर्स्ट पैराग्राफ तक अपनी फाइल को पढ़ चुके हैं। आज के दिन पर हमने अभी के समय पर अपनी फाइल के दो पेज को कंप्लीट रीड कर लिया है और थर्ड पेज के एक पैराग्राफ को रीड कर लिया है।
अब हम इस फ़ाइल को बंद करने वाले हैं और आगे का जो मैटर है वह हम कभी और पढ़ेंगे। तो हमने जहाँ तक फ़ाइल को रीड कर लिया है, उसके बाद हम अपनी फ़ाइल में एक bookmark को ऐड करना चाहते हैं। तो आपको जिस word पर bookmark को ऐड करना है उस word को सिलेक्ट करें। हमें इस नए पैराग्राफ से आने वाले दिन में अपनी फ़ाइल को रीड करना है, तो हमने टू को सिलेक्ट किया। इसके बाद आप इंसर्ट टैब में जाएँ। इंसर्ट टैब में जाने के बाद आपको bookmark ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर किसी भी एक नाम से bookmark को ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर इस bookmark का नाम दे दिया फर्स्ट। फर्स्ट डे पर मैंने जहाँ तक फ़ाइल को रीड कर लिया है, उसके आगे हमें फ़ाइल को जब भी रीड करना होगा तो हम अपने इस फर्स्ट नाम के bookmark को यूज कर सकते हैं। आपको यहाँ से ऐड बटन पर क्लिक करना है। टू word पर जो आपने टू word सेलेक्ट किया है, इस पर एक bookmark ऐड हो जाएगा। तो अभी हमने अपनी फ़ाइल में एक bookmark को ऐड कर दिया है। आप कंट्रोल एस से अपनी फ़ाइल को सेव कर दें। कंट्रोल एस से आप अपनी फ़ाइल को सेव कर दें। यदि हम इस फ़ाइल को क्लोज कर देते हैं, फ्यूचर में जब भी हम अपनी फ़ाइल को दोबारा ओपन करेंगे, हम अपनी फ़ाइल को दोबारा ओपन करते हैं, हमारे सामने वही टेक्स्ट आ जाएगा जो हमने टाइप किया हुआ था। हमारी फ़ाइल में bookmark भी ऐड हो चुका है। अब हम यदि उसी लोकेशन पर डायरेक्ट जाना चाहते हैं जहाँ तक हमने फ़ाइल को रीड कर लिया था, तो इसके लिए हम इंसर्ट टैब में जाएँगे, bookmark ऑप्शन में जाएँगे। आप देख सकते हैं हमने अपनी फ़ाइल में एक bookmark ऐड किया था जिसका नाम था फर्स्ट। आप यदि डायरेक्ट उसी लोकेशन पे जाना चाहते हो जहाँ तक आपने फ़ाइल को रीड कर लिया था, तो आप इस फर्स्ट bookmark को सिलेक्ट करें और गो टू ऑप्शन पर क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं डायरेक्ट आपका कर्सर उसी word पर ट्रांसफर कर दिया जाता है जिस word पे आपने bookmark को ऐड किया था। तो bookmark आपको यह सर्विस प्रोवाइड करता है कि आप किसी भी एक word को सिलेक्ट कर दें और फ्यूचर में जब भी उस word पे जाना चाहते हैं तो आप bookmark से गो टू का यूज कर सकते हैं। अभी हमने फ़ाइल में bookmark को ऐड करना सीखा। आप अपनी फ़ाइल में कितने भी bookmark ऐड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं bookmark को डिलीट करना। यदि आपने कोई bookmark ऐड किया है तो आप bookmark के डायलॉग बॉक्स से उसको सिलेक्ट करके डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद क्लोज कर दें तो आपने यदि कोई bookmark ऐड किया है तो आप उसको डिलीट भी कर सकते हैं। bookmark आपको यह सर्विस देता है कि आप डायरेक्ट किसी word पर अपने कर्सर को मूव कर सकते हैं। आज की वीडियो में हमने bookmark ऑप्शन को समझा, bookmark का इंट्रोडक्शन देखा, उसकी शॉर्टकट की को देखा और अपनी फ़ाइल में bookmark ऑप्शन को प्रैक्टिकली यूज करके देखा। आप bookmark ऑप्शन को यूज करके देखें। कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।